शिब बाबा याद है ना? शिब बाबा याद की यात्रा से तुम्हारे सारे कर्म बंधन हट जाएंगे इस याद में बहुत आमधनी हैं इससे ही तुम बहुत उच और स्वच बनते हो फकीर से अमीर वपतित से पावन बनने के लिए सिर्फ दो शब्द याद रखो मन मनाभव और मध्या जीभव बाब इसलिए सिर्फ एक बाप से ही तुम्हे सर्व संबंद रखने हैं तुम्हारी बुद्धी किसी भी देहधारी में नहीं लटकनी चाहिए सदास्मृती रहे कि इन आखों से जो कुछ देखते हैं ये सब तो मिट्टी में मिल जाना है तो फिर मिट्टी के साथ क्या अग में आ जाएंगे और लास्ट में बाब ने कहा बहुत बच्चे मुरली की भी परवाह नहीं करते बाप तु कहेंगे बच्चे गफलत नहीं करो सदेव हंस होकर रहो बगुले का संग नहीं करो अगर तुमको खुश्बुदार फूल बनना है तो सिर्फ एक बात ही काफ अगर उनकी मत पर नहीं चलेंगे तो माया एकदम खत्म कर देगी और अब सुनते हैं महवाक्ष्यों को विस्तार से मुरली का सार मीठे बच्चे तुम सवेरे अमीर बनते हो शाम को फकीर बनते हो फकीर से अमीर पतित से पावन बनने के लिए दो शब्द याद रखो मन मनाभव मध्याजीभव प्रश्न कर्म बंधन से मुक्त होने की युक्ति क्या है उत्तर पहला याद की यत्रा तथा ज्यान का सिम्रन दूसरा एक के साथ सर्व संबंध रहे अन्य कोई में भी बुद्धी ना जाए तीसरा जो सर्व शक्तिमान बैटरी है उस बैटरी से योग लगा हुआ हो अपने उपर पूरा ध्यान हो दैवी गुणों के पंक लगे हुए हो तो कर्म बंधन से मुक्त होते जाएंगे ओम शांति बापने बैट समझाया है यह है भारत के लिए कहानी क्या कहानी है सुबह को अमीर है शाम को फकीर है इस पर एक कहानी है सुबह अमीर था यह बातें तुम जब अमीर हो तब नहीं सुनते हो फकीर और अमीर की बातें तुम बच्चे संगम युग पर ही सुनते हो यह दिल में धारन करना है बरोबर भक्ति फकीर बनाती है ग्यान अमीर बनाता है, दिन और रात भी बेहद का है, फकीर और अमीर भी बेहद की बात है, और बनाने वाला भी बेहद का बाप है, सभी पतित आत्माओं के लिए एक ही बैटरी है, पावन बनाने की, ऐसे ऐसे टोटके याद रखो, तो भी खुशे में रहेंगे, बाप कहते हैं, बच्चे तुम सवेरे अमीर बन जाते हो, फिर शाम को फकीर बन जाते हो, कैसे बनते हो, यह भी बाप समझाते हैं, फिर पतित से पावन, फकीर से अमीर बनने की युकती भी बाप ही बतलाते हैं, मनमनाभव, मध्याचीभव, यही दो युकतिया हैं, यह भी बच्चे जानते हैं यह पुरुशोतम संगम युग है तुम जो भी यहां बैठे हो गैरेंटी है तुम स्वर्ग के अमीर जरूर बनेंगे नंबरवार पुरुशार्थ अनुसार स्कूल में भी ऐसे होता है नंबरवार क्लास ट्रांसफर होता है इम्तिहान पूरा होता है तो फिर नंबरवार जाकर बैठते हैं वह है हद की बाद यह है बेहद की बाद नंबरवार रुद्र माला में जाते हैं माला अत्वा जाड बीज तो जाड का ही है पर मात्मा फिर मनुष्य स्रिष्टी का बीज है यह बच्चे जानते हैं कि जाड वृद्धी को कैसे पाता है पुराना कैसे होता है आगे यह तुम नहीं जानते थे बाप ने आकर समझाया है अभी यह है पुरुशोत्तम संगम युग अभी तुम बच्चों को पुरुशार्थ करना है दैविकुन के पंख भी धारन करने है अपने उपर पूरा ध्यान देना है याद की यत्रा से ही तुम पावन बनेंगे और कोई उपाय नहीं बाप जो सर्व शक्तिमान बैटरी है उनसे पूरा योग लगाना है उन की सदा करमातीत अवस्था है तुम बच्चे कर्म बंधन में आते हो कितने कड़े बंधन है इन कर्म बंधनों से मुक्त होने का एक ही उपाय है याद की यत्रा इसके सिवाई और कोई उपाय नहीं जैसे यह ग्यान है यह भी हड्डिया नर्म करता है यूं तो भक्ती भी न आदमी है इनमें ठगी आदी कुछ भी नहीं है प्रंतु भक्तों में ठगी भी होती है बाबा अनुभवी है आत्मा शरीर दवारा धंदा धोरी करती है तो इस जन्म का भी सब कुछ स्मृति में आता है चार-पांच वर्ष की आयू से अपनी जीवन कहानी याद रहनी चाह सकता एक जन्म का तो कुछ बता सकते हैं फोटो आदी रखते हैं दूसरे जन्म का तो पता नहीं रह सकता हर एक आत्मा भिन नाम रूप देशकाल में पार्ट बजाती है नाम रूप सब बदलता रहता है यह तो बुद्धी में है कैसे आत्मा एक शरीर छोड फिर दूसरा हा लेती है जरूर चोरासी जन्म चोरासी नाम चोरासी बाप बने होंगी अंत में फिर तमो प्रदान संबंध हो जाता है इस समय जितने संबंध होते हैं उतने कभी नहीं होते हैं कलियुगी संबंधों को बंधन ही समझना चाहिए कितने बच्चे होते हैं फिर शादी करते हैं फिर बच्चे पैदा करते हैं इस समय सबसे जासी बंधन है चाचे मामे काके का जितने जासी संबंध उतने जासी बंधन अखबार में पड़ा पांच बच्चे इकठे जन में पांचों ही तंधरूस्त हैं हिसाब करो कितने धेर संबंध बन जाते हैं इस समय तुम्हारा संबंध सबसे छोटा है सिर्फ एक बाप से सर्व संबंध है दूसरा कोई से भी तुम्हारा बुद्धी योग नहीं है सिवा सत्यूग में फिर इससे जासी है हीरे जैसा जन्म तुम्हारा अभी है हाइस्ट बाप बच्चों को अडोप्ट करते हैं जीते जी गोद में जाना वर्षा पाने के लिए सो अभी ही होता है तुम ऐसे बाप की गोद में आये हो जिससे तुमको वर्षा मिलता है तुम ब्रा लोग एक के साथ है तुम्हारा आपस में भी कोई संबंद नहीं भाई बेहन का संबंद भी गिरा देता हैं संबंद एक से होना चाहिए यह है नई बात पवित्र होकर वापिस जाना है ऐसे ऐसे विचार सागर मन्थन करने से तुम बहुत रोनक में आएंगे सत्योगी रोनक और कल्योगी रोनक में रात दिन का फर्ग है भक्ती मार्ग के समय है ही रावन का राज्ये पिछाड़ी में साइंस का घमंड भी कितना होता है जैसे सत्योग से भेट करते हैं एक बच्ची ने समाचार लिखा कि हमने प्रश्ण पूछा कि स्वर्ग में हो या स्वर्ग में हैं, बुद्धी में रात दिन का फर्क पढ़ जाता है, कोई समझ से हैं हम तो नर्ग में हैं, फिर उनको समझाना पढ़ता है कि स्वर्ग वासी बनना चाहते हो, स्वर्ग कौं सापन करते हैं? ये बहुत मीठी मीठी बाते हैं, तुम नोट करते हो, प्रमात्मा शिव है वह कहते हैं मामे कम याद करो तो पाप कट जाएंगे याद में कोई तो आमदनी होगी ना याद की रस्म अब निकली है याद से ही तुम कितने उच स्वच बनते हो जितनी जो मेहनत करेगा उतना उच पद पाएगा बाबा से भी पूछ सकते हो दुनिया में तो संबंद और जाएदाद के पीछे जगड़े ही जगड़े हैं यहां तो कोई संबंद नहीं एक बाप दूसरा न कोई बाप है बेहद का मालिक बात तो बड़ी सहज है उस तरफ है स्वर्ग और इस तरफ है नर्क नर्क वासी अच्छे या स्वर्ग वासी अच्छे जो सयाने होंगे वह तो कहेंगे स्वर्गवासी अच्छे, कोई तो कह देते हैं नर्गवासी और स्वर्गवासी, इन बातों से हमें कोई मतलब नहीं, क्यूंकि बाप को नहीं जानते हैं, कोई फिर बाप की गोद से निकल माया की गोद में चले जाते हैं, वंडर है ना बाप भी वंडर्फुल तो ज्यान भी वंडर्फुल सब वंडर्फुल इन वंडर्स को समझने वाला भी ऐसा चाहिए जिसकी बुद्धी इस वंडर में ही लगी रहे रावन तो वंडर्फ नहीं है ना उनकी रचना वंडर्फ है रात दिन का फर्ग है शास्त्रों में लिख दिया है काली दह में गया सरपने डसा काला हो गया अब तुम अच्छी रिती यह सब समझा सकते हो श्री कृष्ण के चित्र को कोई उठा कर पढ़े तो रिफ्रेश हो जाए चोरासी जनमों की कहानी है जैसे श्री कृष्ण की वैसे तुम्हारी स्वर्ग में तो तुम आते हो ना फिर त्रेता में भी आते रहते हैं व्रिधी होती रहती है ऐसे नहीं त्रेता में जो राज ही जान सकते हैं अब तुम जानते हो तुम्हारे मित्र संबंधी आदी सब नरकवासी हैं हम पुरुषोत्तम संगम युगी हैं अब पुरुषोत्तम बन रहे हैं बाहर के रहने और यहां साथ रोज आकर रहने में बहुत फर्क पड़ जाता हैं हंसों के संग से निकल बगुल बगुलों के संग में जाते हैं, बहुत बिगाडने वाले भी हैं, बहुत बच्चे मुडली की परवाह नहीं करते हैं, बाप समझाते हैं, गफलत नहीं करो, तुमको खुशबुदार फूल बनना है, सिर्फ एक बात ही तुम्हारे लिए काफी है, याद की यात्रा, यहां त समको ब्राह्मनों का ही संग है, कहा उच्च ते उच्च, कहा नीच, बच्चे लिखते हैं बाबा, बगुलों के जुंड में हम एक हंस क्या करेंगे, बगुले काटी लगाते हैं, कितनी मेहनत करनी पड़ती हैं, बाप की श्रीमत पर चलने से पद भी उच्च मिलेगा, सद बेव हंस होकर रहो, बगुले के संग में बगुला ना बन जाओ, गायन है, आश्चरियवत सुननती, कथनती, भागनती, थोड़ा भी ज्यान है, तो स्वर्ग में आएंगे, परन्तु फर्क रात दिन का पड़ जाता है, सजाएं बहुत कड़ी खाएंगे, बाप कहते हैं, मेरी मत पर ना चल, पतित बने, तो सो गुणा दंड पड़ जाता है, फिर पड़ भी कम हो जाता है, यह राजाई सापन हो रही है, यह बातें भूल जाती है, यह भी याद रहे, तो भी उँच पड़ पाने का पुरुशार्द करें, नहीं करते हैं तो समझा जाता है, एक क पान से सुन दूसरे से निकाल देते हैं, बाप से योग नहीं, यहां रहते भी बुद्धी योग बाल बच्चों की तरफ है, बाप कहते हैं, सब कुछ भूल जाना है, इसको कहा जाता है विराग्य, इसमें भी परसंटेज हैं, कहा न कहा ख्यालात चले जाते हैं, एक दो स लव हो जाता है तो भी बुद्धी लटक जाती है बाबा रोज समझाते हैं इन आखों से जो कुछ देखते हो वे सब खत्म होने वाला है तुम्हारा बुद्धी योग नई दुनिया में रहे और बेहद के संबंधियों से बुद्धी योग रखना है यह माशूक वंडरफु भक्ति में गाते हैं आप जब आएंगे तो आपके बिगर हम किसको भी याद नहीं करेंगे अब मैं आया हूँ तो अब तुमको सब तरफ से बुद्धी योग हटाना पड़ेना यह सब कुछ मिट्टी में मिल जाना है तुम्हारा जैसे मिट्टी के साथ बुद्धी योग है मेरे साथ बुद्धी योग होगा तो मालिक बन जाएंगे बाप कितना समझदार बनाते हैं मनुष्य नहीं जानते कि भक्ति क्या है और ज्यान क्या है अब तुमको ज्यान मिला है तब तुम भक्ति को भी समझ से हो अब तुमको फिलिंग आती है कि भक्ति में कितना दु मनुष्य भक्ति करते हैं अपने को बहुत सुखी समझ से हैं फिर भी कहते हैं भगवान आकर फल देंगे किसको और कैसे फल देंगे वह कुछ भी नहीं समझ से अब तुम जानते हो बाप भक्ति का फल देने आये हैं विश्व की राजधानी का फल जिस बाप से मिलता है वह बाप जो डारेक्शन देते हैं उस पर चलना पड़े उनको कहा जाता है उचे ते उची मत मत मिलती तो सब को है फिर कोई चल सके कोई चल ना सके बेहद की बादशाही सापन होनी है तुम अभी समझ से हो हम क्या थे यह तो जैसे मुर्दों की दुनिया है भक्ती मार्ग में तुम जो कुछ सुनते थे वे सब सत सत करते थे लेकिन तुम जानते हो कि सच तो एक बाप ही सुनाते है ऐसे बाप को याद करना चाहिए यहां कोई बाहर वाला बैठा हो तो उनको कुछ भी समझ में नहीं आएगा कहेंगे यह तो पता नहीं क्या सुनाते हैं सारी दुनिया कहती है पर मातमस सरव्यापी है और यह कहते हैं वो हमारा बाप हैं कांध से नाना करते रहेंगे तुम्हारे अंदर से हाहा निकलती रहेगी इसलिए नए कोई को अलाव नहीं किया जाता है अच्छा मीठे मीठे सिकी लधे बच्चों उप्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मौर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते गुड मौर्निंग धार्णा के लिए मुख्ये सार पहली पोइंट खुश्बुदार फूल बनने के लिए संग की बहुत संभाल करनी है हंसों का संग करना है हंस होकर रहना है मुरली में कभी बेपरवाह नहीं बनना है गफलत नहीं करनी है दूसरी पोइंट कर्म बंधन से मुक्त होने के लिए संगम यूग पर अपने सर्व संबंध एक बाप से रखने हैं आपस में कोई संबंध नहीं रखना है किसी हद के संबंध में लव रख वुद्धी योग लटकाना नहीं है एक को ही याद करना है वर्दान स्नेह की निशानी गाई जाती है कि दो होते भी दो न रहें लेकिन मिलकर एक हो जाएं इसलिए ही समा जाना कहते हैं भक्तों ने इसी स्नेह की सिती को समा जाना वो लीन होना कह दिया है लव में लीन होना ये स्थिती है लेकिन स्थिती के बदले उन्होंने आत्मा के अस्तित्व को सदा के लिए समाप्त होना समझ लिया है आप बच्चे जब बाप के वर रुहानी माशूक के मिलन में मगन हो जाते हो तो समान बन जाते हो स्लोगन अंतर मुखी वह है जो व्यर्थ संकल्पों से मन का मौन रखता है अंतर मुखी वह है जो व्यर्थ संकल्पों से मन का मौन रखता है अच्छा? ओम शान्ती जिन माताओं के पास बहुत विग्ण या प्रिस्थितियां आती हैं, खास उनके लिए बाप दादा ने क्या डिरेक्शन दिया, जानने के लिए सुनते हैं आज का अव्यक्त ग्यान मोती पासल उनके लिए जानना मोती शूड़